हेलो Aries, मैं हूं Kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये सेकेंड नवंबर से लेकर एट्थ नवंबर तक की आपकी टारो रीडिंग्स हैं, टारो प्रिडिक्शंस हैं। और सबसे पहले Aries, अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली टारो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मिल जाएगा। तो चलिए जी Aries, देखते हैं कि कमिंग वीक आप लोगों के लिए क्या लेकर आ रहा है। तो यहाँ पे प्रोफेशनल लाइफ के लिए हमारे पास कार्ड है eight of swords, personal life, love life, relationship के लिए हमारे पास कार्ड है ट्रांसफॉर्मेशन, एंड इन जनरल के लिए हमारे पास कार्ड है अट्रैक्शन। तो Aries, आप लोगों के लिए देखें कि ये वीक कैसा रहेगा, क्या एनर्जीज हैं। तो यहाँ पे प्रोफेशनल लाइफ के लिए एट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड मुझे कह रहा है कि किसी तरीके की कंफ्यूजन इस वीक रह सकती है, जहाँ पे आप चीज़ों को क्लियरली नहीं देख पा रहे हैं, आपको समझ नहीं आ रहा कि भाई जो भी सिचुएशन है उसमें आप क्या करें, क्या डायरेक्शन लें। I don't know इस फिगर को आप कितना देख पा रहे हैं। इस फिगर की आंखों में पट्टी बंधी हुई है, चारों तरफ से सोर्ड्स हैं और ख़ुद भी ये फिगर बंधी हुई हैं। और कुछ ऐसी ही एनर्जीज आप लोगों के लिए दिख रही हैं जहाँ पे कुछ Aries के लिए हो सकता है बहुत कुछ करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं, बहुत बंधा हुआ महसूस कर रहे हैं, बहुत हेल्पलेस महसूस कर रहे हैं। तो Aries, ये सिर्फ इस वीक की एनर्जीज हैं, ये वीक निकल जाएगा, नया वीक नई एनर्जीज लेकर आएगा। और यहाँ पे पर्सनल लाइफ के लिए ट्रांसफॉर्मेशन का कार्ड मुझे कह रहा है कि आपकी पर्सनल लाइफ में कुछ चेंजेस इस वीक आ सकते हैं और कुछ Aries के लिए हो सकता है इन चेंजेस की ही वजह से किसी किस्म की कंफ्यूजन वो अपनी प्रोफेशनल लाइफ में महसूस कर रहे हैं। देखिए Aries, दोनों ही फ्रंट कनेक्टेड हैं एक दूसरे से और दोनों ही आप ही की लाइफ के कार्ड्स हैं। तो कहीं हो सकता है कि एक फ्रंट पे कोई चीज़ हो रही है, उसका इम्पैक्ट दूसरे फ्रंट पे भी पड़ रहा है। अगेन अगर हम पर्सनल लाइफ के लिए देखें तो यहाँ पे ट्रांसफॉर्मेशन का कार्ड मुझे कह रहा है कुछ चेंजेस आपकी लव लाइफ, आपके रिलेशनशिप में आ रहे हैं और सबके लिए ये चेंजेस डिफर कर सकते हैं। कुछ लोगों के लिए पॉजिटिव हो सकते हैं, कुछ लोगों के लिए नेगेटिव हो सकते हैं, कुछ लोगों के लिए माइनर हो सकते हैं, कुछ लोगों के लिए मेजर हो सकते हैं। और देखिए एक बात मैं आपको बता दूं Aries की ये चेंजेस जितने भी पॉजिटिव हों, इनिशियल एक डिस्कम्फर्ट रहता है और अगर ये नेगेटिव हैं तो तो जाहिर सी बात है हमें बहुत परेशान करते हैं। और होता क्या है कि पुरानी चीज़ों की हमें इतनी आदत पड़ जाती है, इतना हमारा कंफर्ट जोन हो जाता है कि चाहे वो हमें किसी लेवल पे परेशान कर रही हों लेकिन हम उनको छोड़ना नहीं चाहते हैं। और अगर ऐसा आपके साथ हो रहा है Aries तो ज़रूर पॉज करके पूछें कि जिन चीज़ों के साथ आप इतना अटैच हो रहे हैं क्या वो वाकई में आपको सर्व कर रहे हैं। और जितनी जल्दी इस वीक आप पुरानी चीज़ों को let go करेंगे और नई चीज़ों को एक्सेप्ट करेंगे, उनके अंदर एक पॉजिटिविटी देखेंगे, उतना ही आप अपने लिए एक हैप्पीनेस, एक पीस ऑफ माइंड लेकर आएंगे। और यहाँ पे भी देखिए अट्रैक्शन का कार्ड मुझे कह रहा है कि जिस भी एरिया पे या जिस भी थॉट पे आप फोकस करेंगे वही थॉट को अपनी लाइफ में आप इंक्रीज़ करेंगे। वैसे तो लॉ ऑफ अट्रैक्शन हरदम ही काम कर रहा होता है, बट इस वीक कार्ड्स आपको स्पेशल रिमाइंड करा रहे हैं कि बहुत ख्याल रखें कि आप किस डायरेक्शन पे फोकस कर रहे हैं, किस चीज़ पे अपनी लाइफ में फोकस कर रहे हैं, वही चीज़ आप अट्रैक्ट करेंगे। अगर आप नेगेटिव चीज़ों पे फोकस कर रहे हैं या आपकी प्रोफेशनल लाइफ में किसी किस्म की परेशानी भी दिख रही है, आप बहुत ज़्यादा परेशानी पे फोकस कर रहे हैं, तो यही चीज़ बहुत ज़्यादा आपकी लाइफ में इंक्रीज़ हो जाएगी। अगर प्रॉब्लम है तो आप प्रॉब्लम को छोड़ के सोल्यूशन पे फोकस करें तो सोल्यूशन ही इंक्रीज़ होगा और वही चीज़ आप अट्रैक्ट करेंगे। ज़रूर you know उस चीज़ को आप रिजॉल्व कर पाएंगे, आप बेटर फील करेंगे। तो कहीं अगेन मैं कहूँगी इस वीक आपके ऊपर बहुत ज़्यादा डिपेंड करेगा आप किस चीज़ के ऊपर फोकस कर रहे हैं, वही एनर्जीज आप अपनी लाइफ में अट्रैक्ट करेंगे। ओवरऑल ये वीक ठीक ठाक जाता हुआ दिख रहा है। और यहाँ पे लकी कलर आप लोगों के लिए है येलो, क्योंकि सन का कार्ड है, और लकी डे या मैं कहूँगी कि संडे का दिन आप लोगों के लिए इस वीक अच्छा रहेगा।